Ganpati जी के विसर्जन की विधि आज मैं आपको बताती हूँ और विसर्जन के बाद गणपति जी हमारे घर में रिद्धि सिद्धि के रूप में कैसे रहेंगे वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो इसके लिए हम जब भी गणपति जी की पूजा करें, गणपति जी के पीछे किसी दीवार पर दो टीके लगा दे, एक कुमकुम का एक हल्दी का, वो होते हैं रिद्धि सिद्धि, जो कि गणपति विसर्जन के बाद भी गणपति जी का आशीर्वाद रिद्धि सिद्धि के रूप में हमारे घर में सदा बना रहेगा। उसके बाद ही आप गणपति जी का विसर्जन करिए। और गणपति विसर्जन से पहले हमने जो कलश रखा है उसका विसर्जन होना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि कलश का विसर्जन कैसे करेंगे और उसके जल का क्या करना है। तो यहाँ पे मैंने जो कलश रखा है, इस कलश को सबसे पहले जल चढ़ा देंगे। जल चढ़ाने के बाद ये जो नारियल है इसको या तो आप मंदिर में दान कर दीजिए या प्रसाद स्वरूप ग्रहण कर दीजिए। जल को किसी भी फूल पत्ती के पौधे में डाल दीजिए और थोड़े से जल को घर में छिड़काव कर दीजिए। उसके बाद आप गणपति जी का सबसे पहले विधिवत तरीके से पूजा कर लीजिए। फूल बेलपत्ती अच्छे तरीके से पूजा करिए, दुर्वा का माला चढ़ाइए। और यहाँ पे जो मैंने सुपारी रखी हुई है, सुपारी की जो पूजन होती है, इस सुपारी को आपको विसर्जित नहीं करना है, आप अपने इसको लॉकर में रखिए। ये गणपति जी का आशीर्वाद होता है जो साल भर आपके तिजोरी में रखा रहेगा। अब गणपति जी के विसर्जन के पहले कोशिश करना चाहिए कि हम बहुत अच्छा भोग उनको चढ़ाएं। तो आप इनको सदा कोशिश करिए कि आप उनको मालपुए, गुलगुले, पूड़ी का भोग जो कि गणपति जी को बहुत प्रिय है, लड्डू का भोग जरूर लगाएं क्योंकि Anant chaturdshi होती है, और एक खीरे का भोग जरूर लगाएं क्योंकि Anant chaturdshi के दिन खीरे का भोग जरूर लगाना चाहिए। अब मैं आपको बताती हूँ गणपति जी का विसर्जन कैसे करना है। तो गणपति जी को विसर्जन को ले जाते समय गणपति जी का मुख आपके घर के द्वार के तरफ होना चाहिए और आपका पीठ होना चाहिए बाहर के तरफ, मतलब सीधे के त, सीधे तरीके से आप घर से बाहर निकलिए। एक पात्र में पहले गंगा जल डालिए, फिर जल डालिए और उसमें तीन बार आप पहले गणपति जी को डुबकी लगाइए और चौथे बार में आप गणपति जी को जल के अंदर छोड़ दीजिए। थोड़ा सा जल उसमें ले आइए और अपने घर में उसका छिड़काव कर दीजिए। विसर्जन से पहले भी आप वहाँ पे आरती जरूर करिए और प्रणाम करने के बाद ही अपने घर में आइए। अब फूल बेलपत्ती का अगले दिन क्या करना है, ये बहुत बड़ा एक होता है अब हमारे मन में कि इतने सारे फूल बेलपत्ती जो हमने चढ़ाए हैं इसका क्या करें, क्योंकि घर में तो ये विसर्जित हो नहीं सकता है। तो हमें क्या करना है, अगले दिन मैंने इसको निकाल लिया है, छान लिया है, थोड़ा सा इसको धूप में सुखा लीजिए। धूप में सुखाने के बाद इस फूल बेलपत्ती को आप घर में किसी मिट्टी के कियारे में घर में ही डाल दीजिए, जिससे भगवान का आशीर्वाद भी हमारे घर में रहेगा और फूल पत्ती इसके बीजों से हमारे घर में फूल के पौधे भी निकल आते हैं। तो ऐसा करना चाहिए। अब मिट्टी को क्या करना चाहिए वो भी मैं बताती हूँ। जो गणपति की मिट्टी होगी उसको हमें कभी भी तुलसी के पौधे में या बेलपत्ती के पौधे में या किसी भी पूजनीय पौधे में नहीं डालना चाहिए, क्योंकि मिट्टी ऑलरेडी पूजा हो चुकी है, पूजन की हुई मिट्टी है, तो हमें किसी भी पूजनीय पौधे में नहीं डालना चाहिए। घर में और जो भी पौधा हो आप उसमें उस मिट्टी को डालिए, पर किसी भी पूजनीय पौधे में बिल्कुल भी नहीं डालना चाहिए। तो आप ये ज़रूर करिए। और ये होता है गणपति विसर्जन का सही तरीका। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे द्वारा शेयर की गई जानकारी अच्छी लगी हो। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ Mere channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपना ढेर सारा प्यार मुझे देते रहें। Ganpati Bappa Morya. वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।